इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Macpril H2.5 टेबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल हाईपटेंशन यानि की हाई बलड प्रेश के इलाज के लिए किया जाता है ये दो दवाओं का एक सयोजन है जो एक भी दवा के प्रभावी नहीं होने पर रक्चाप को नियंतरित करने में मदद करता है ये भविश्य में किसी भी दिल के दोरे और स्ट्रोक की संभावना को कम करने में मदद करता है मैकप्रिल H2.5 टेबलेट भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाता है अधिमान तर सुभा में रात में बार बार पेशाब आने से बचने के लिए जब तक आपके डॉक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें यदि आप अच्छा महसूस करते हैं तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें क्यूंकि उच्च रक्चाप के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्थाहार खाने से भी आपके रक्चाप को नियंतरित करने में मदद मिलेगी इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें मतली, अपच, स्वाद में बदलाव और दस्त इस दवा के कुछ सामाने दुश प्रभाव हैं अपने चिकित्सक से परामर्ष करें यदि इन में से कोई भी आपको परिशान करता है या खराब हो जाता है या दूर नहीं जाता है अपने डॉक्टर को खांसी या गले में जलन के बारे में बताएं जो दूर नहीं होती है मांस्पेशियों की कमजोरी, शुश्क मुह और अत्यधिक प्यास को दूर करने के लिए दवा लेते समय खूब सारे तरल पदाट पिएं निम्न रक्चाप के कारण चक्कर आ सकते हैं, लेकिन यह समय के साथ ठीक हो जाता है इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किड्नी की कोई समस्या है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं विशेश रूप से वे जो उच्च रक्चाप या हिरदय की स्थिति का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती है यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है आपको अपना रक्चाप, गुर्दा समारोह और पोटेशियम जैसे लवन के स्तर की नियमित जांच करवानी चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद